आपके पास realme 9i है, 9 है, 9 5G कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप otg connect कैसे कर सकते हैं। otg या फिर पेन ड्राइव कुछ भी आप कनेक्ट कर रहे हैं तो यहाँ पे अगर ऐसे ऑप्शन, जैसे कि मेरा तो फिर जल्दी से कनेक्ट हो गया, अगर आपका यहाँ पे शो नहीं कर रहा है तो आप कैसे इसको ऑन कर सकते हैं। तो इसके लिए आप यहाँ पे जाएंगे सेटिंग पे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे और यहाँ पे एडिशनल सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे। otg का ऑप्शन है, इसको ऑन कर देंगे। ऑन करने के बाद यहाँ पे बैक करेंगे और यहाँ पे ऐसे कनेक्ट करेंगे तो ये डायरेक्टली आ जाएगा। ठीक है, तो ये रहा आपका जो भी आपके फ़ोन में डेटा है या आपका डिवाइस का डेटा या आपके otg का डेटा यहाँ पे शो हो जाएगा। यहाँ से मान लो ये ऑप्शन रिमूव हो गया है तो आप ऐसे जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो ये टैप करके रिमूव कर सकते हैं सेफली। इस पर क्लिक करेंगे तो रिमूव हो जाएगा। इससे क्या होता है कि आपका फ़ोन जो है करप्ट नहीं होता है। अरे ये जो otg है ये करप्ट नहीं होता है। तो बाकी यहाँ पे फाइल वगैरह देखने के लिए माई फाइल पे जाएंगे तो माई फाइल पे आप यहाँ पे ऐसे करके शो कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।